हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। दो वीडियो बनाई है, जाके देख लीजिए बिरला कैप और ये ज़ेरोधा का पोर्टफोलियो है जिसमें चार स्टॉक थे, उन चारों स्टॉक्स के बारे में बातें करी है, जाके देख लीजिए क्या खरीदने चाहिए, क्या अच्छे स्टॉक्स हैं, एक बार देख लीजिए। तो हम बात करने वाले हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। Okay, state bank of India ने सभी बैंकों के धुएं उठा दिए। धुएं उठाने का मतलब क्या है कि सभी बैंकों को पीछे छोड़ दिया है। ओके, जहां पर HDFC Bank को क्या माना जाता था, राजा माना जाता था और अच्छे खासे प्रॉफिट में हमेशा रहता था और हाईएस्ट एवर यहाँ पर प्रॉफिट दिखाया करता था। और सारे बैंक जितने भी बैंक थे और स्पेशली यहाँ पर गवर्नमेंट बैंक, वो सारे के सारे बैंक यहाँ पर बहुत पीछे नजर आते थे। बट अभी ये बिल्कुल ही चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। हमने पिछले कुछ दिनों में वीडियोस भी बनाई है जहाँ पर हमने Karnataka bank, south Indian bank, इनसे रिलेटेड हमने बातें करी है और उसके बाद हमने देखा है कि किस तरीके से उन बैंकों में उछाल आया। सेम एज इट इज अब हम, हम बात करने वाले हैं किससे रिलेटेड, हम बात करने वाले हैं SBI Bank से रिलेटेड, SBIN से रिलेटेड बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको वो सब चीज पता चलेगी कि क्या यहाँ पर होता हुआ नजर आ रहा है और क्यों ये शेयर अब यहाँ से और बेहतरीन रिटर्न्स देता हुआ नजर आ सकता है। क्या हमें शेयर अभी बाई करना चाहिए या सेल करना चाहिए, उस सभी चीजों से रिलेटेड हम यहाँ पर एक बार जवाब मांगेंगे, चार्ट से जवाब मांगेंगे, इसके रिजल्ट से। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो state bank of India, okay, आपको पता ही है एक बेहतरीन बैंक है। ओके, इंडिया का नंबर वन बैंक माना जाता है सभी बैंकों में, चाहे प्राइवेट हो या चाहे यहाँ पर गवर्नमेंट बैंक हो। और यहाँ पर इसका मार्केट कैप की बात करें, पाँच लाख तीस हजार करोड़ के आसपास की मार्केट कैप भी है। यहाँ पर शेयर की बात करें तो शेयर के पास डेट वगैरह हमें देखना नहीं होता, आपको पता ही है। ओके, आर ओ सी आर ओ ई इनमें कुछ खास होती नहीं है, वो भी हमें यहाँ पर देखना नहीं है। हमें देखना क्या है, हमें यहाँ पर देखना है रिजल्ट और इसी से रिलेटेड हमें बातें करनी है। तो कंपनी के रेवेन्यू की बात करेंगे, कंपनी का लगभग जो रेवेन्यू है हाईएस्ट एवर आता हुआ दिखाई दिया है। कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर आपको नेगेटिव दिखाई देगा, माइनस लगभग दस हजार करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पर फाइनेंशियल प्रॉफिट नेगेटिव में है। और फाइनेंशियल मार्जिन की बात करें तो फाइनेंशियल मार्जिन ये मोस्टली बैंकों के यहाँ पर नेगेटिव ही नजर आते हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें, बट नेट प्रॉफिट में यहाँ पर जो अदर इनकम कंपनी की आती हुई दिखाई दी है, ओके, वो अदर इनकम की वजह से यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी को कितना, कंपनी को पंद्रह हजार दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ है, जो कि यहाँ पर ईयरली, क्वार्टरली हर बेसिस पे ओके क्या है हाईएस्ट एवर। और नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखोगे तो बीस हजार करोड़ रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। तो ऐसा क्या है, एक बार रिजल्ट पे चलते हैं। ओके, और रिजल्ट पे सीधे यहाँ पर चल के देखते हैं कि कंपनी का अदर इनकम ऐसी कौन सी इन्वेस्टमेंट आई है।
इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट, तो यहाँ पर इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट देखोगे ना वो अच्छी खासी कंपनी की आती हुई दिखाई दी है। यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट, कंपनी ने जो इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, ओके, वहां से अच्छी खासी यहाँ पर कंपनी को यहाँ पर रेवेन्यू आया है। एज वेल एज यहाँ पर बात करें इंटरेस्ट की, तो कंपनी का जो इंटरेस्ट है जो आता है, जो लोन वगैरह देती है कंपनी और उससे यहाँ पर जो इन्हें इंटरेस्ट आता है वो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे। कंपनी को यहाँ पर अदर्स में भी लगभग यहाँ पर तीन हजार करोड़, यहाँ पर देखेंगे तीन हजार इकहत्तर, ओके, यहाँ पर क्या है ये एक बार देख लेते हैं, करोड़ तीन हजार करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पर अदर इनकम भी आती हुई दिखाई दी है। तो कंपनी का जो ओवरऑल इनकम है वो अच्छी खासी यहाँ पर कंपनी की बढ़ती हुई नजर आई है। बाकी कंपनी के एक्सपेंसेस वगैरह को यहाँ पर हटा देते हैं, ओके, तो कंपनी को अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दिया है, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि कंपनी को जो प्रॉफिट है पंद्रह हजार करोड़ के आसपास, जहां पर हम एचडीएफसी से कंपेयर करें तो एचडीएफसी को कितना ग्यारह हजार करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ था, ओके, जो कि प्राइवेट सेक्टर में नंबर वन बैंक है और ये सभी बैंकों में नंबर वन है। तो अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को देखोगे तो द, आ, ये दस, एचडीएफसी को देखोगे दस हजार करोड़ नौ हजार करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पर क्या आता था, नेट प्रॉफिट आता हुआ दिखाई देता था। बट अभी यहाँ पर आप देखोगे तो पूरा चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। जो बैंक नंबर वन है पूरे इंडिया का, वो यहाँ पर अब अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह हजार दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए के आसपास का नेट प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया, जो कि एक ट्रिमेंडस, एक बेहतरीन यहाँ पर इनका प्रॉफिट माना जाता है। एक बार यहाँ पर इनके ग्रॉस एनपीएस वगैरह भी देख लेते हैं ताकि हमें आइडिया आ जाए। तो यहाँ पर gross NPS quarterly yearly basis पे और नेट एनपीएस वो भी क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे कम आते हुए दिखाई दिए। तो ये सारी चीजें इस बैंक को बता रही है कि ये बैंकों का जमाना आ गया है, ये इस बैंक अच्छा खासा यहाँ पर क्या कर रहे हैं, परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर एक चीज और दिखाऊंगा कि यहाँ पर पब्लिक से पास से जब शेयर यहाँ पर घटते हुए नजर आते हैं, नौ से सात, सात से यहाँ पर देखेंगे सात के आसपास ही रह गया है। और जब एफ आई जो कि अब बेच रहे थे, यहाँ पर देखिए लगातार हिस्सेदारी खरीद, तो यहाँ पर खरीद रहे हैं, नाइन पॉइंट नाइन फाइव कर दिए, ओके, डी I S भी लगातार खरीद रहे हैं। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर चीजें अच्छी होती हुई नजर आ रही है। तो एस बी आई कार्ड की बात करेंगे, ओके, तो H D, H D, S B I card की अगर हम बात करें तो ऑल टाइम हाई पे ये शेयर चल रहा है, ओके, हाईएस्ट एवर इसने रिवेन, यहाँ पर revenue as well as highest ever यहाँ पर प्रॉफिट यहाँ पर जनरेट किया है। ऑलरेडी शेयर यहाँ पर अच्छा खासा है, तो आप एक स्टॉप लॉस लगा के, स्टॉप लॉस लगा के कैरी फॉरवर्ड करिए, जो कि स्टॉप लॉस क्या है, स्टॉप लॉस है आपका पाँच सौ, फाइव सेवेंटी नाइन, ओके, या फाइव सेवेंटी फाइव रुपीज का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाइए, ओके, या फाइव सिक्सटी का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए और उसके बाद कैरी फॉरवर्ड करते जाइए। शायद कल जब परसों मार्केट खुलेगी तो यहाँ पर और ज़्यादा ये शेयर भागता हुआ नजर आएगा। एकदम बिल्कुल अच्छे खासे ट्रेंड में ये शेयर यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। ओके, इसके टारगेट भी अगर हम बात करें, टारगेट यहाँ पर अभी देने नहीं चाहिए और टारगेट यहाँ पर कोई बनते भी नहीं है क्योंकि अच्छे खासे ऊपर यहाँ पर जाता हुआ ये शेयर नजर आ रहा है। बट एक चीज बोलना चाहूंगा, उस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि शेयर ने काफी सालों का यहाँ पर कंसोलिडेशन 330 पे यहाँ पर निकाला है। ओके, उसके बाद से हमने यहाँ पर रैली भी देखी है, शेयर यहाँ पर ऑलरेडी भाग लिया है, but this is not over, ये भी यहाँ पर पक्का है। शेयर यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे मिलता है पाँच सौ रुपए के आसपास या पाँच सौ पचास रुपए के आसपास, उस टाइम इसे ग्रैब करने की कोशिश करिएगा। ओके, जो कि मुझे लगता है कि जरूर मिलेगा आपको, आ, आज नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत टाइम बाद मिलेगा। और शेयर हायर हाइज लगाते हुए यहाँ पर ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है, तो स्टॉप लॉस प्लस में हायर हाइज लगा ही रहा है। ओके, इसके साथ में यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड करिए। बट ये आ, एक चीज और इस चीज को ध्यान है कि ये जो पर्टिकुलर शेयर है, कौन सा शेयर है, ये है गवर्नमेंट शेयर। तो गवर्नमेंट शेयर अभी भाग रहे हैं, आगे चल के भागे या ना भागे नोबडी नोज। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एसबीआई की परफॉर्मेंस फिर भी ठीक थी, बट दूसरे स्टॉक्स की परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा बेकार होती हुई नजर आई है। शेयर ने यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न अभी दे दिए। यहाँ पर देखेंगे एक डेढ़ सौ रुपये वाला स्टॉक छह सौ रुपये पे चलता हुआ नजर आ रहा है, अच्छी बात है, बट थोड़ा सा कॉशियस वे हमें अपनाना होगा, इस बात को याद रखिए क्योंकि ऑल टाइम हाई पे है। बाकी शेयर यहाँ पर अच्छा खासा नजर आता है, इसे स्टॉप लॉस के साथ कैरी फॉरवर्ड करिए, शायद ये शेयर आपको सात सौ आठ सौ रुपए तक या नौ सौ रुपए तक ये जाता हुआ दिखाई दे सकता है आने वाले टाइम में। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिए, हमारे कोर्स को ज्वाइन करिए जहां टेक्निकल रिसर्च फंडामेंटल सब सिखाया जा रहा है, वो भी वन टू वन क्लासेस में। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven contact करिए, व्हाट्सअप करिए, कोर्स की डिटेल लीजिए ताकि आपको ये कोर्स करने के बाद एहसास हो कि आप यहाँ पर क्या लैक कर रहे थे, और उसके बाद आप जो करते हुए नजर आओगे मुझे अच्छा लगेगा कि कोई लो, कोई उस रास्ते पे चलता हुआ नजर आ रहा है जो मिलेनियर और बिलेनियर उस पर चलते हुए नजर आते हैं। So thank you so much, God bless.